Hello everyone and welcome to UPSC studies. आज से हम लोग Class 6 की हिस्ट्री की NCERT स्टार्ट करेंगे, जिस बुक का नाम है Our Pasts फर्स्ट। इसका पहला चैप्टर देखेंगे आज, जिसका नाम है what, where, how and when. इस चैप्टर में बताया गया है कि लोग नदियों के किनारे कई हज़ारों सालों से रह रहे हैं। सुलेमान और किरतार हिल्स देखते हैं इस मैप पे। ये है सुलेमान और ये है किरतार। 8000 साल पहले ये one of the first place थी जहाँ पे क्रॉप ग्रो करना स्टार्ट किया गया था। यहाँ पे जो क्रॉप ग्रो की गई थी वो थी वीट और बार्ले। अब देखते हैं इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज। मैप में इस एरिया में अगर आप देखेंगे तो ये झेलम, चेनाब, रावी, बियास और सतलज ये ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस रिवर की। ट्रिब्यूटरीज क्या होता है? ट्रिब्यूटरीज स्मॉल रिवर्स होती हैं जो मिलके एक लार्जर रिवर बनाती हैं। इस केस में झेलम, चेनाब, रावी, बियास और सतलज मिलके इंडस रिवर बना रही हैं। तो झेलम, चेनाब, रावी ये सब ट्रिब्यूटरीज हो गई इंडस की। 4700 ईयर्स पहले इंडस रिवर के किनारे ही one of the first cities जो थी वो फ्लोरिश हुई थी, जिसको आगे पढ़ेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम से। अब गंगा रिवर देखते हैं। पहले के समय में ये जो गंगा रिवर है इसके साउथ साइड में अगर हम देखें तो ये जो लैंड पड़ती है इस लैंड को मगध बोला जाता था, जो भी बिहार में लाई करता है। इसको देखते हैं आगे। ये देखिए मगध वाला एरिया है, गंगा रिवर इस जगह से है, उसके जस्ट नीचे साउथ साइड में ये एरिया है जिसको मगध बोला जाता था। अब ये बिहार में लाई करता है। इसमें बताया गया है कि लोग बहुत ट्रैवल करते थे पहले, सब कॉन्टिनेंट के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक ट्रैवल कर जाते थे लोग। लोग ट्रैवल क्यों करते थे? लोग ट्रैवल करते थे लाइवलीहुड के लिए, नेचुरल डिजास्टर से बचने के लिए, जैसे फ्लड हो गया, ड्रॉट हो गया। और भी रीज़न था क्यों लोग ट्रैवल करते थे, जैसे किंग्स होते थे वो अपनी आर्मी के साथ ट्रैवल करते थे नई नई एरिया कॉन्क्योर करने के लिए। ये जो मूवमेंट है पीपल का, एक प्लेस से दूसरी जगह जो ट्रैवल कर जाते हैं काफ़ी लंबा डिस्टेंस, इसकी वजह से एनरिचमेंट होता है कल्चरल ट्रेडिशंस का। जो लोग काफ़ी दूर ट्रैवल करके आ रहे हैं वो अपने साथ कई नई स्किल्स लेके आएंगे, जैसे स्टोन कार्विंग के नए वेज लेके आएंगे, नए म्यूजिक लेके आएंगे, खाने बनाने की डिफरेंट हैबिट्स लेके आएंगे, डिफरेंट रेसिपीज लेके आएंगे। अब देखते हैं how India came to be called as India. जो इंडिया का वर्ड है ये आता है इंडस से, जिसको सिंधु कहते हैं संस्कृत में। आज से करीब ढाई हजार साल पहले ईरानियन और ग्रीक्स आए थे इंडस रिवर के पास, और वो इस रिवर को हिंदोस या इंडोस कहते थे। और इस रिवर के जो ईस्ट में एरिया था, जो लैंड थी इस रिवर के ईस्ट में, उसको ये लोग इंडिया कहा करते थे। अब देखते हैं भारत नाम कैसे एग्जिस्टेंस में आया। उस टाइम पे जो नॉर्थ वेस्ट एरिया में लोग रहते थे उनको भारत बोला जाता था, जिनका मेंशन हमें ऋग्वेद में भी मिलेगा। फिर बाद में एज कंट्री नेम उसे यूज किया जाने लग गया। अब देखते हैं वो क्या तरीके हैं जिनसे हम अपने पास्ट के बारे में पता कर सकते हैं। पहला है मैन्यूस्क्रिप्ट्स। मैन्यूस्क्रिप्ट्स को उस टाइम पे ज़्यादातर पाम लीफ पे लिखा जाता था या फिर उसे बर्च पे लिखा जाता था। बर्च प्रिपेयर किया जाता है ट्री के बार्क से। जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी वो पाम लीफ और बर्च पे लिखी जाती थी। इस वजह से काफ़ी जो स्क्रिप्ट्स हैं वो ख़राब हो गई थी क्योंकि कुछ को इंसेक्ट्स खा गए थे और कुछ डिके कर गई थी, सड़ गई थी। अब देखते हैं किस किस टाइप की मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो हैं जो ह्यूमंस ने फाउंड की हैं। रिलीजियस बिलीफ से रिलेटेड मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली हैं, किंग कैसे रहते थे उससे रिलेटेड मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली हैं, मेडिसिन और साइंस से रिलेटेड मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली हैं, एपिक्स, पोएम्स और प्लेस से रिलेटेड भी मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमको मिली हैं। जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमको मिली हैं वो संस्कृत, प्राकृत और तमिल भाषा में मिली हैं। जैसे आप इस इमेज में देख सकते हैं ये संस्कृत में लिखी हुई मैन्यूस्क्रिप्ट है, संस्कृत लैंग्वेज में। दूसरा जो टाइप है हमारे पास अपने पास्ट को जानने के लिए वो है इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शंस जो होते हैं वो हार्ड सरफेस में लिखे जाते हैं, तराश के लिखा जाता है, जैसे स्टोन हो गया, मेटल हो गया, इनको तराश के इनमें लिखा जाता है। एग्जाम्पल इसका क्या है, किंग जो थे वो कितनी अपनी बैटल जीते हुए हैं, कितनी विक्ट्रीज है उनकी, इंस्क्रिप्शन के फॉर्म में गड़वा के अपने महल में रखते थे। अब देखते हैं आर्कियोलॉजिस्ट कौन होते हैं। आर्कियोलॉजिस्ट स्टडी करते हैं जो पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं, स्टोन्स होते हैं, ब्रिक्स होते हैं, पेंटिंग्स होती हैं, स्कल्पचर्स होते हैं, इन सब की स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट और हमको हमारे पास्ट के बारे में उन पेंटिंग्स या बिल्डिंग से रिलेटेड डिटेल्स प्रोवाइड करते हैं। पुराने जो बोन्स हैं और बर्ड्स हैं, फिश हैं, उनके रिमेन्स जो मिलते हैं उसकी भी स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट ही, ये पता करने के लिए कि उनके फूड हैबिट्स क्या थी, क्या खाते थे, ये सब भी काफ़ी पता चलता है पुरानी बोन्स वगैरह से। Past of different group people are different, ये आर होगा, मतलब जो पास्ट है वो एक राजा के लिए और एक फार्मर के लिए दोनों का डिफरेंट पास्ट है। इसलिए इस चैप्टर का नाम अगर देखें, इस चैप्टर का नाम है our pasts. पास्ट्स में एस इसलिए है क्योंकि जो पास्ट है वो एक किंग के लिए अलग होगा और एक फार्मर के लिए अलग होगा। एक फार्मर का बैकग्राउंड अलग है, उसका पास्ट देखेंगे तो गरीबी मिलेगी, फूड स्कार्सिटी मिलेगी। किंग के देखेंगे पास्ट को तो उसके दादा परदादा के जो विक्ट्रीज हैं वो मिलेंगी और बिट्रेयल्स दिखेंगे, ये सब चीज़ें मिलेंगी। तो पास्ट जो है वो हर ग्रुप के लोगों का अलग होता है। जैसे फार्मर ग्रुप के लोग हैं उनका अलग होगा, जो एलिट ग्रुप के लोग हैं उनका पास्ट अलग होगा। अब देखते हैं डेट्स कैसे काउंट होती हैं, जैसे 2000 BC, 3000 CE, ये सब क्या है ये समझते हैं। जीसस क्राइस्ट के बर्थ को एज अ रेफरेंस पॉइंट बना के हम लोग डेट्स काउंट करते हैं। जैसे ये साल है 2020, 2020 is referred as 2020 years after the birth of Jesus Christ. Jesus Christ के बर्थ के 2020 साल हो चुके हैं, इसलिए ये ईयर 2020 है। सिमिलरली अगर किसी नंबर के पीछे बीसी लिखा हुआ है तो बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, मतलब क्राइस्ट के बर्थ के पहले। 1000 बीसी का मतलब हुआ क्राइस्ट के बर्थ के 1000 साल पहले। जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद और जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले, ये दो टाइम पीरियड हैं। कई टर्म्स हैं जो यूज़ होते हैं, जैसे बीसी यूज़ होता है, बीसीई यूज़ होता है, लेकिन दोनों का मतलब वही है। जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले का अगर हम टाइम पीरियड लें, जैसे 1000 अगर बीसी लें और 1000 बी सी ई लें तो दोनों का मतलब सेम ही है, जीसस क्राइस्ट के बर्थ के 1000 साल पहले। बस B C stands for before Christ और B C E stands for before common era, बस इतना ही डिफरेंस है दोनों में। बाकी जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले में हम बी सी या बी सी ई दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद का अगर हम समय देखें तो ए डी है, सी ई है जो यूज़ होता है, दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। A D stands for Anno Domini. Anno Domini Latin word है जिसका मतलब होता है in the years of the Lord, और सी ई मतलब होता है कॉमन एरा। तो अगर हम लोग वन थाउजेंड सी ई लिखें या फिर वन थाउजेंड ए डी लिखें तो दोनों का मतलब सेम ही है। अब देखते हैं डेसिफरमेंट। जो बहुत पुराना समय था उस समय जो लैंग्वेज यूज़ होती थी वो पिक्टोरियल फॉर्म में होती थी, पिक्चर्स के फॉर्म में लिखा होता था। तो उनको समझ पाना कि क्या लिखा हुआ है उसमें एग्जैक्टली, तो उसको वी कैन से डिक्रिप्ट करना कि उसमें मीनिंग क्या है उसकी, तो उसे हम लोग डेसिफरमेंट बोलते हैं। जैसे हम लोग इस इमेज की तरफ देखें तो इसमें जो पूरा है पिक्टोरियल फॉर्म में लिखा हुआ है। मान लीजिए इसका डिक्रिप्ट करने के बाद इसकी मीनिंग अगर हंट निकल के आती है तो इस प्रोसेस को बोलेंगे decipherment. So this is it. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। God bless you all.